हेलो एव्रिवान वेल्कम बैक तो मैटर इन आर सराउंडिंग का आज हम लेक्चर नंबर नाइन स्टार्ट करने वाले हैं सो इन्जॉई स्टार्ट करने से पहले मैं एक बात कहना चाहूंगा एक स्टूडेंट के माइंड में हमेशा पॉजिटिविटी रहनी चाहिए स्टूडेंट का माइं बिलकुल काम होना चाहिए इतना जाधा माइंड काम होगा उतना हम एफेक्टिव लर्निंग कर पाएंगे और रही बात society की society में changes लाने की तो जब आप कुछ अच्छा पढ़ेंगे, कुछ अच्छा बन जाएंगे तो automatically आप society में change ला पाएंगे आज गुसा करने से कुछ भी नहीं होगा हमें अपने आपको कुछ better बनाना पड़ेगा फिर सब कुछ हो जाएगा चलिए अब question पर आते हैं तो यह chapter हमने previous lecture में end कर लिया था यह हमारे कुछ NCRT questions हैं जो हम discuss करने वाले हैं Why does a desert cooler cool better on a hot dry day? Okay, this is the question First of all day is hot and dry Okay, first thing Second thing, जो आपका cooler है उसकी three sides पर cooler की three sides पर आप देखते हैं आपने straw mats डाले होते हैं ये side, ये side और back वाली side पर भी और cooler की जो front side है वहाँ पर आपका fan होता है तो क्या होता है और यहाँ पर water pump भी होता है fan के नीचे तो water pump क्या करता है constantly mats के ओपर water को pour करता रहता है और इस fan का काम है और mats को cross करेगी ऐसा ही होगा ठीक है, cooler चल रहा है mats पर पानी गिर रहा है और cooler का fan चल रहा है तो वो hot air को अंदर की तरफ attract कर रहा है ठीक है तो air जब अंदर आएगी कहीं से भी आ सकती है तीनों sides में से कहीं से भी जहाँ पर mat लगे है वहाँ से air अंदर आ सकती है और जब वो mat के साथ contact में आएगी ठीक है तो क्या होगा air moisture के साथ contact में आएगी और जैसे ही hot air moisture के साथ contact में आएगी तो क्या हो जाएगा जो moisture है वो evaporate हो जाएगा वो जब evaporate होगा तो वो air में से heat को लेकर evaporate होगा क्योंकि evaporate होने के लिए heat को absorb करना पड़ता है और moisture heat कहां से absorb करेगा air में से ठीक है और evaporate हो जाएगा और इस process में air से heat निकल रहा है तो air cool down हो जाएगा और वो cool down air जो है वो fan के through आपके उपर fall होगा तो इसलिए क्या हो जाएगा आपको बहुत ही बहुत ही ठंडी ठंडी हवा feel होगी अब उसने बोला है कि hot dry day देखो day जितना ज़्यादा hot or dry होगा ठीक है उससे क्या होगा air उतनी ज़्यादा air मतलब day hot है तो air hot होगी ठीक है day dry है तो इसका मतलब air में moisture कम है ठीक है वो air के साथ contact में आएगा air air क्या हो जाएगा air air क्या करेगी air heat release करेगी moisture evaporate हो जाएगा और air जो है वो cool down हो जाएगी तो जितना ज़्यादा hot dry day होगा उतना अच्छा हमें feel होगा I hope आपका ये question clear हो गया है अब हम आगे चलेंगे next how does water kept in a earthen pot become cool during summer सच बताऊं तो ये questions मुझे बहुत अच्छे लग रहे हैं पिछला question भी काफी अच्छा लगा क्योंकि practical life के साथ इसका significance है हो सकता है आज आज आप लोग AC यूज़ कर रहे हूं लेकिन मैंने तो बच्पन में cooler यूज़ किया तो मुझे ये question बहुत अच्छे समझाया ओके ये मटके वाला question fact है कि आज आज कल आप लोग तो refrigerator यूज़ कर रहे हैं बट बच्पन में कभी कभी मैंने मटका देखा है आज भी आप देखेंगे कई कई जगा पर मटका यूज़ किया जाता है ओके कभी आपको मटका मिले तो आप इस question का meaning समझ पाएंगे आज किसी ने अगर मटका यूज़ किया है तो प्लीज comment box में बताएं मुझे कि हमने कभी मटका यूज़ किया है या कभी मटका देखा है ओके तो अब देखते है अब क्या होता है जो अर्धन पॉर्ट होता है वो मिट्टी से बना होता है ठीक है उसमें small-small pores होते है तो water जब आप इसके अंदर रखते हो तो water इन pores में से बहार आता रहता है continuously बिलकुल small-small pores है और water के बिलकुल छोटे-छोटे droplets जो शायद नजर भी नहीं आएंगे वो बहार आते रहते है water oozes out यह word लिखा है oozes out बहुत ही प्यार सा word है ooze out ऑगी अब क्या होता है जब water बहार आता है तो water बाहर तो गर्मी यह तो water evaporate होने के कोशिश करेगा तो water नही expect करेगा ठीक है बहार surrounding से भीEnt absorb कर सकता है बट वो water जो अंदरवला water है वहां से drops की form में वो अंदर वाले water से heat absorb करता है और evaporate हो जाता है ठीक है तो heat अंदर वाले water से बाहर निकल रही है तो अंदर वाला water cool down हो जाएगा ठीक है तो इसलिए मटके का water ठंडा होता है बहुत easy सा question है यह सारे questions एक दूसरे से related है evaporation और heat concept के बारे में ही बता रहे हैं अच्छे third question हमने पिछली वीडियो में discuss कर ली है अब मैं दुबारा नहीं बता रहा आपको आप वहीं से देखना प्लीज यहां से read कर सकते हैं और पिछली वीडियो आप देख सकते हैं ओके तो हमारे channel में जो playlist है वहाँ पे आपको सारी वीडियो मिल जाएंगे आप वहाँ पे playlist में class class 9 chemistry वाला folder खोलना तो वहाँ पे आपको सारी वीडियो मिल जाएंगे तो आप वहाँ से देख सकते हैं next question देखेंगे why are we able to sip hot tea और milk faster from a saucer rather than a cup okay जो आप जिनके मतलब आपने अगर notice किया है कि आपके दादा दादी या और भी जो old people है वो क्या करते हैं वो cup में tea पीने से जादा prefer करते हैं saucer में tea पीते हैं या कटोरी में tea पीते हैं मेरी दादी भी ऐसा ही करती थी उस तक मुझे समझ नहीं आता था कि क्या करती है saucer rather than a cup तो saucer में या कटोरी में जब आप milk या hot tea पीते हो तो क्या होगा तो क्या होगा और अगर cup में पियोगे तो क्या होगा तो पहले मैं आपको वो समझाओंगा फिर हम इसका आंसर भी साथ-साथ कर लेंगे देखो जब आप cup से tea पी होगे तो cup में tea जो होगी बड़ी अब जिनको गरम पसंद है यह question उनके लिए बना है ठीक है जो गरम गरम tea पीना चाहते हैं तो यहां लिखा है कि अगर आप hot tea या milk sorry sorry why are we able to sip hot tea और milk faster from a saucer than a cup ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है यह थंडे वालों के लिए ही बना है question कि saucer से आप tea को जादा जल्दी क्यों sip कर सकते है rather than from cup क्योंकि cup से करोगे तो cup में tea गरम है जीब जल जाएगी और अगर saucer से करोगे तो saucer में tea ठंडी है तो जीब नहीं जलेग अब question यह है कि saucer में tea ठंडी क्यों है उसका reason है surface area देखो cup का mouth छोटा होता है उसका surface area कम है देखो cup यह है देखो जो tea यह है surface यह उपर वाला surface region होता है यह tea पढ़ी है पूरी की पूरी और यह surface है आपका और यह है saucer अब surface देखो अब surface थोड़ा बढ़ गया है ना surface जादा होता है वहाँ पे वहाँ पे evaporation जादा होती है और जहाँ evaporation जादा होगी वहाँ पे cooling fast होगी तो saucer में cooling जल्दी हो जाती है तो हम ज्यादा टीवी पाते है और cup में cooling कम होती है तो हम कम टीवी पाते है तो यह इसका answer था नेक्स्ट ये वाले टाइप के question भी हमने पिछली वीडियो में की है ठीक है ये वाला भी किया है आप answer यहां देख सकते हैं और पिछे वीडियो आप follow कर सकते हैं नेक्स्ट ये question discuss करेंगे Give reasons for the following observations Napthrine balls disappear with time without leaving any solid Napthrine balls disappear हो जाती है Napthrine balls क्या होता है अब जैसे गर्मिया आ रही है तो सर्दियों वाले कपड़े हम लोग क्या करेंगे हम लोग अपने जैसे जो हम क्या करते हैं हम तो गर पे ना जो बेड में बेट का खाना होता है ना उसमें डाल देते हैं जो हमारे जो सर्दियों वाले कपड़े होते हैं हमारे पास एक ट्रंक भी उसमें भी डाल देते हैं अब आप पता नहीं किसमें डालते हैं आप पूछना अपनी मम्मी से कि सर्दियों वाले कपड़े वो कहा रखती है तो वो जब सरदेवाले कपड़े समालते हैं उसमें नाप्तलीन की चुट-चुटी बॉल्स होती है वो डाल देते हैं ठीक है तो नाप्तलीन बॉल्स अब कुशिन क्या है नाप्तलीन बॉल्स डिसपेर विट टाइम विदाउट लिविंग एनी सॉलिट तो जो हम अभी नाप्तलीन की बॉल्स डालेंगे जब 6 मीने के बाद हम कपड़े बाहर निकालेंगे तो हम देखेंगे कि नाप्तलीन बॉल गायब हो जाती है है ना बड़ा अजीब सा प्रसेट मतलब वो लगता है कि या नाप्थलीन पॉल गायब होगी, यह तो जादू हो गया बट वहाँ पे कोई जादू नहीं है, वहाँ पे सिंपल सी केमिस्ट्री है हमने सब्लीमेशन के बारे में पढ़ा है और हमने सब्लीमेशन के एक्जामपल में नाप्थलीन पढ़ा था नेक्स्ट पार्ट भी इसका वी केन, get the smell of perfume sitting several meters away तो यह हमने beginning वाली वीडियो में डिसकस किया था आप आँसे देखिएगा please और यहाँ answer लिखा है आप answer read कर सकते हैं समझना हो तो पिछली वीडियो फॉलो कर सकते हैं ओके यह fourth question है arrange the falling substances in increasing order of force of attraction between the particles water, sugar, oxygen इन में force of attraction के बारे में पूचा है यहाँ पर oxygen, water और sugar लिखा हुआ है बट मुझे oxygen, sugar और water लगता है ठीक है मैं इसको फिर भी कहीं और study करूँगा oxygen, sugar, water सबसे कम forces जो हैं वो oxygen में है फिर sugar में और फिर water में नहीं ठीक लिखा हुआ है मैं आपको reason उताता हूँ, क्यूँ मैंने कुछ और क्यूँ सोचा वो intermolecular forces class 11 में है उस base पे सोचा, बट यह इन्होंने ठीक लिखा है यहाँ पर इन्होंने reason दिया हुआ है size के base पे, oxygen molecule size में सबसे चोटा है, water उससे बड़ा है और sugar सबसे बड़ा है तो size के base पे, oxygen चोटा है water का molecule थोड़ा बड़ा है और sugar का molecule सबसे बड़ा है जिसका size ज़्यादा होता है वहाँ पे forces of attraction ज़्यादा होती है बस यही इसका answer है ठीक है, अब आप सोचेंगे कि बड़ा कैसे oxygen molecule का formula O2 होता है water is H2O और sugar होती है C12H22O11 तो यह इसका formula है तो obvious है C12H22O11 तो यह इसका formula है obvious है कि इसमें ज़्यादा atoms है sugar में सबसे बड़ा molecule होगा है water में उससे कम atoms है और oxygen में सबसे कम atoms है इस base space का answer दी है ठीक है, तो यह answer ठीक है मैं कुछ और सोच रहा था यह answer correct है ओकी, next है question number 5 यह थोड़ा simple सा question है what is the physical state of water at 25 degrees Celsius सबको बता है water जो है 0 degree पर melt या freeze होता है 100 degree पर boil या आप बोल सकते हैं condensed होता है पर 25 degree पर water तो liquid state में होता है 0 degree पर देखो अगर आप high temperature से low temperature तक जा रहे है 2 degree से 0 degree minus 1 degree ऐसे जा रहे है तो 2 degree पर water liquid है 0 पर क्या होगा solid में change होना शुरू हो जाएगा और ultimately पूरा solid में change हो जाएगा मतलब 0 degree पर liquid भी होगा और solid भी होगा या आप opposite process कर लीजे आप minus 2 से plus 2 की तरफ जा रहे है मतलब temperature इंक्रीज कर रहे है minus 2 पर solid होगा 0 पर क्या होगा solid liquid में change होना शुरू हो जाएगा और ultimately पूरा completely change हो भी जाएगा तो 0 degree पर दोनों states होती है solid और liquid इसी तरह 100 degree पर 100 degree पता है आपको water का boiling point है तो 100 degree पर भी दोनों state होती है अगर आप 98 से 102 तक जा रहे है तो क्या होगा आपका liquid vapor में change होगा ठीक है तो 100 पर liquid भी होगा और वो vapor में change भी हो जाएगा ठीक और अगर आप 102 से 98 पर आ रहे हैं तो vapors जो है वो liquid पर change हो जाएगे 100 में ठीक है नवो depend करता है आप किस direction में जा रहे है 98 से 102 में जा रहे है तो liquid vapor में change हो रहे है liquid से vapor में और 102 से 98 पर आ रहे हो तो vapor liquid में change हो रहा होगा ठीक है होंगे तो दोनों वहाँ पर भी तो यह इसका answer है next यहाँ पर था answer ठीक है next question है give two reasons to justify water at room temperature is a liquid water liquid क्यों है तो उसका उसका एक reason तो यह ही है reason है intermolecular forces and kinetic energy intermolecular forces क्या होती है force of attraction between the particles particles kinetic energy क्यों ह altura क्यों होती है kinetic energy होते नदाटर की वजह से थे को thermal energy भी बोल सकते हैं आप पर्यारस नोदेर्श नदार्शा चाते है particles बास आ जाएं तो इन दोनों forces पर डिपेंक करता है कि कोई substance के स्टेट में exist करेगा तो यहां पर इन दोनों का balance इस टाइप का है कि आपका water liquid state में exist करता है at room temperature ठीक है इसका एक और reason हो सकता है यह थोड़ा समझने वाला reason है water का water का freezing point या आप बोल सकते हो melting point कितना zero degree Celsius ठीक है तो zero degree पर water अगर आप high to low जा रहे है तो water liquid से solid में change हो जाएगा और अगर minus 2 से 2 पे तरफ जा रहे हैं तो solid से liquid में change हो जाएगा लिकिन 25 degree पर room temperature 25 degree Celsius होता है वहाँ पर water को क्या रहना चाहिए liquid state में रहना चाहिए क्यों क्यों क्योंगी water का melting point कितना है zero degree freezing point में कितना है zero degree और zero से above water कि state में रहेगा liquid state में, 0 से below में solid होगा, 0 से अबब में liquid, और इस तरह 100 पे जाकर वो boil हो जाता है, तो 100 से अबब पे क्या होगा वो vapor की form में होगा तो क्या होगा, 25 पे liquid की state में, ठीक है, 0 से नीचे solid, 100 से उपर vapor और 0 और 100 के बीच में, यानि 1 degree और 99 तक, क्या होगा liquid state होगा, नेक्स्ट है हमारे पास आरे इल्मीरा is a solid at room temperature, अब आरे इल्मीरा का हमें ना melting point पता है ना boiling point पता है, लेकिन हम guess कर सकते है पहले, kinetic energy और intermolecular force के base पे बोल सकते हो, कि दोनों की value इस तरह की है, intermolecular force बहुत जारा strong है, kinetic energy बहुत कम है, particles बहुत ही जार tightly packed है, इसलिए वो solid state में exist कर रहा है, दूसरा आप बोल सकते हो कि ये solid state में है, इसका मतलब, इसका जो melting point है melting point melting point क्या होता है, वो temperature जिस पे substance melt होता है, वो room temperature से जाधा है 25 degree room temperature है, हो सकता है 1000 degree melting point है 25 में, किस state में रहेगा, solid state में 1000 पे जाकर melt हो जाएगा तो ये इसका answer था, अच्छा एक चीज़ और है, कई बार हम word पढ़ते है gas, और कई बार हम word पढ़ते है vapor, इसमें क्या difference है जो substance room temperature पर solid या liquid state में है solid या liquid state में और हम high temperature पर उसको gas में change कर रहे है तो उस substance उस substance से जो gaseous particles बनते हैं, उनको हम vapors बोलते है और जो substance room temperature पर gas state में है, उसको हम gas बोलते है तो gas word तब आता है जब कोई substance room temperature पर gaseous state में रहता है और vapor तब आता है, जब आप क्या करते हो high temperature देकर किसी substance को gaseous state में लेके जा रहे हो तो आप उसको vapor बोलते हो जैसे water, vapor, but oxygen, gas क्योंकि oxygen room temperature पर gas की form में है, लेकिन water room temperature पर liquid form पर है, high temperature देकर आप उसको आप उसको gas की form में लेकर जा रहे हो मतलब आप water के लिए word यूज करोगे vapor, I hope आपको यह समझ आ गया next question है why is ice at 273 Kelvin more effective in cooling than water at same temperature okay 273 मतलब 0 degree Celsius आपको पता 0 degree Celsius पर क्या होता है, अगर आप temperature देज़े बढ़ा रहे हैं, तो 0 degree पर क्या होता है ice जो है, liquid state में change हो जाती है मतलब solid जो है, liquid में change हो जाएगा ठीक है, तो क्या होता है आपका यहाँ पर latent heat of latent heat का concept है, latent heat of fusion का concept है, आपको पता है 0 degree पर जो ice है, वो क्या करती है heat absorb करती है, जिसको बोलते है latent heat of fusion और liquid में change हो जाती है ठीक है, माल लो 0 degree पर क्या होता है, आपके पास ice भी है water भी है, दोनों चीज़े है तो water कैसे बना है, latent heat को absorb करके और ice ने अभी तक latent heat absorb नहीं की है, अगर absorb कर लेगा, तो वो भी water में change हो जाएगा, तो इसका मतलब जादा heat किसके पास है water के पास, जो heat absorb कर लेए वो heat उसकी हो जाती है, water के पास जादा heat है as compared to ice, इसलिए यह आपका answer हो जाएगा, why is ice more effective in cooling, cooling में ice क्यों जादा effective है, क्योंकि इसके पास कम heat है, और water के पास जादा heat है क्योंकि ice ने latent heat absorb की तभी water बना ठीक है, तो वो latent heat water के पास है similarly next question है what produces more severe burns boiling water और steam, तो देखो boiling water और steam, 100 degree पर क्या होगा, steam बनेगी ठीक है, boiling water या steam का मतलब क्या है, दोनों को मानलो आपने 100 degree पर लिया है, ठीक तो boiling water, steam में कब change होगा जब वो latent heat को absorb कर लेगा, ठीक है तो steam के पास जादा heat है क्योंकि steam latent heat absorb कर लेती है तो steam जादा severe burns cause करेगी, boiling water इतने जादा severe burns नहीं cause करेगा although उससे भी problem होगा बर steam से जादा problem होगा ओके, ये वाला आपको try करेंगे ये मैंने आपसे पहले भी discuss के यहाँ पे सिर्फ states change करनी है solid to liquid, sorry, ऐसे solid to liquid, liquid to solid, क्या बोलते हैं इस process को, solid to liquid को क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं solid to liquid को fusion, ऐसे आपने बाकी देखने हैं आंसर लिखेंगे हैं आप, liquid to gas को क्या बोलते हैं, टीके, इसी तरह gas to liquid को क्या बोलते हैं इसी तरह, यहाँ पे दिए solid to gas को क्या बोलते हैं और gas to solid को क्या बोलते हैं, सारे answers दिए हैं, मैंने ये अच्छे से discuss भी किया था आपसे तो आज हम इतना ही करेंगे तैंक यू सो मच फॉर वाचिंग जब भी आप वीडियो देखते हैं मेरा कॉन्फिटेंस और ज़्यादा बढ़ जाता है और मुझे फिर बढ़ाने में और ज़्यादा मज़ा आता है तीक है मैं चीजों को जतना ज़्यादा इंजॉई करता हूँ उतनी चीजों को असान वे में आपको बता पाता हूँ जब मेरे माइंड में ही कुछ चल रहा होता है तो नाचरली मैं अच्छे से आपको एक्स्प्लेइन नहीं कर पा हूँग तो अगर आप चाते हैं मैं और अच्छे से आपको एक्स्प्लेइन करूँ और आपको लग रहा है मेरी वीडियो आपको किसी काम में आ रही है तो प्लीज इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो जो भी आपके क्लासमेट्स हैं या जो भी केमिस्ट्री सीखना चाते हैं आप प्लीज उनके साथ ये शेयर करो उनको बोलो सब्सक्राइब करने के लिए ठीक है जैसे जैसे आप मेरी वीडियो को ज़्यादा देखते हैं सब्सक्राइब करते हैं मेरा कॉन्फिडेंस और ज़्यादा बढ़ जाता है सो ठीक है आप प्लीज ऐसा करना थैंक यू सो मुच फॉर वाच्चिंग हाव नाइस देख एंड कीप स्माइलिंग